स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे जो अधिकतर मुझसे पूछा जाता है। मेरे क्लिनिक पर विजिट करते हैं पेशेंट, फेसबुक पर क्वेश्चन आते हैं कि जी हमारे पास पालतू कुत्ता है, हम उसे लेकर के आए हैं या हमारे पास काफ़ी समय पहले से है, उसके साथ खेल रहे थे, मस्ती कर रहे थे, उसे खाना खिला रहे थे, उसका दांत लग गया, क्या हमें रेबीज़ हो सकता है? या दांत इतना गहरा लगा खून निकल गया, जख्म हो गया, क्या हमें रेबीज़ हो सकता है? उसकी लार लग गई, क्या हमें रेबीज़ हो सकता है? देखिए, रेबीज़ हमेशा पागल कुत्ते के काटने से ही होता है और बात कुत्ते की भी नहीं है। अगर रेबीज़ किसी बिल्ली को है, बंदर को है, लोमड़ी को है, सियार को है और वो आपको काट ले तब भी आपको रेबीज़ हो सकता है, केवल कुत्ते की बात नहीं है। रही बात कुत्ते की, तो देखिए ऐसा नहीं कि सड़क पर घूम रहा है कोई स्ट्रीट डॉग है उसने आपको काट लिया आपको रेबीज़ हो जाएगा, नहीं होगा। केवल जब पागल कुत्ता आपको काटेगा तभी आपको रेबीज़ होने के चांस बनते हैं। इसमें आपको बुखार हो जाता है, आपको सिर दर्द हो जाता है, निगलने में दिक्कत होती है, मुंह से आपको लार आनी शुरू हो जाती है अगर आपको रेबीज़ हो गया है, मति भ्रम हो जाता है, उल्टी सीधी हरकत करना शुरू कर देते हैं, ये आपके लक्षण बन जाते हैं। क्योंकि ये जो वायरस होता है ये तंत्रिका तंत्र पर असर करता है, सीएनएस यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम पर असर करता है। रीढ़ की हड्डी से होकर के जाएगा, आपके दिमाग तक पहुंच जाएगा, दिमाग में सूजन आ जाएगी, जिसकी वजह से आप अजीब हरकत करना शुरू कर देते हैं, खाना पीना छोड़ देते हैं क्योंकि निगलने में कठिनाई होती है। बहुत से कहते हैं ना पानी क्यों छोड़ देते हैं जब आपको रेबीज़ हो जाता है, तो हाइड्रोफोबिया क्यों हो जाता है, एक्वाफोबिया क्यों हो जाता है? जब आपको रेबीज़ होता है तो निगलने में दिक्कत होती है, यहाँ पर दर्द होता है, तो जब आप पानी पीते हैं, खाना खाते हैं, बहुत दर्द होता है, तो इसलिए वो दूर हटाता है उस खाने को, पानी को, उसे बंद कर देता है और उसकी मौत हो जाती है। तो ये लक्षण बाद के हैं। कैसे बचाव करें, कैसे उसे देखें कि आपको रेबीज़ हो सकता है या नहीं हो सकता है? पहली कोशिश करें कि अपने कुत्ते को वैक्सीन लगवाएं। अगर लापरवाही हुई है, आपने वैक्सीन नहीं लगवाई है, कोई भी गलती हुई है, या फिर आप हाल फिलहाल में कुत्ते को लेकर के आए हैं या छोटे पपी को लेकर के आए हैं, उसने काट लिया है, अब क्या करें? आपको ध्यान देना है उस पपी पर, उस पपी को, उस कुत्ते को आपको ध्यान से देखना है, दो या तीन दिन आपको ऑब्जर्व करना है कि वो अजीब हरकत तो नहीं करता है। अगर वो अजीब हरकत करता है तो उसे रेबीज़ हो सकता है। और एक पहचान और है कि जो रेबीज़ का कुत्ता होता है, ये जानवर होता है, वो दस दिन से ज़्यादा जिंदा नहीं रहता है। आठवें दिन भी मर जाता है, नौवें दिन भी या दसवें दिन भी वो मर जाता है। दस दिन से ज़्यादा उसकी लाइफ नहीं होती। तो यहाँ पर भी आप श्योर हो जाते हैं कि उसको रेबीज़ था। तो इन लक्षणों के आधार पर आप निर्धारित कर सकते हैं कि आपको रेबीज़ हो सकता है या नहीं हो सकता है। इससे बचने का एक ही उपाय है, अगर आप श्योर नहीं है कि हमारा कुत्ता हरकत कर रहा है नहीं कर रहा है, लेकिन आपको फिर भी डर है, तो उसका सीधा सीधा आपका सोल्यूशन है कि आप अस्पताल में जाएं और वहां पर आप जाकर के वैक्सीन का कोर्स करें। अगर आपके कुत्ते को वैक्सीन ऑलरेडी लगी हुई है तो, तो डरने की बात नहीं है, दांत लगे चाहे कुछ भी लगे। वैसे देखा ही जाता है कि केवल पागल कुत्ते के काटने से ही आपको रेबीज़ होगा, घरेलू कुत्ते के काटने से आपको रेबीज़ की दिक्कत नहीं होती है। श्योरिटी के लिए आप इंजेक्शन लगवा सकते हैं, अदरवाइज आपको जरूरत नहीं पड़ती है। मैंने फिर बताया कि लक्षणों पर ध्यान दें, दो या तीन दिन तक उस पर नजर रखें, ऑब्जर्व करें। अगर वो हरकत नहीं करता है अजीब व गरीब, तो फिर आपको रेबीज़ होने के चांस ना के बराबर होते हैं। अगर कोई क्वेश्चन आपको इससे रिलेटेड पूछना है तो मैसेज कर सकते हैं। अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ जल्दी मुलाकात होगी। अपना ध्यान रखें। नमस्कार, धन्यवाद।